हे गाइस, देखो हम बहुत सारे टायर वाले स्टॉक्स के ऊपर हम डिस्कस करते हैं। टायर टायर के बारे में तो आप लोगों को पता ही होगा, क्योंकि जब भी किसी के पास टू व्हीलर हो, चाहे साइकिल हो, टू व्हीलर हो, थ्री व्हीलर हो, फोर व्हीलर हो, हेवी व्हीकल्स हो या कुछ भी हो आपके पास, टायर का इस्तेमाल तो किया जाता है। तो टायर जो है ना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और टायर बनाने का जो प्रोसेस होता है ना, वो आसान नहीं होता है। अब इसके ऊपर सोचो कितना टन लोड दिया जाता होगा, है कि नहीं है। और इसको लेकर जाना है दूर तक, जो हेवी व्हीकल्स वगैरह होते हैं उसमें लगे हुए होते हैं बड़े-बड़े टायर्स वगैरह। तो टायर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। भले ही मैं आपको बता दूं एक स्कूटी, एक साइकिल, लेकिन अगर मान लेते हैं कि थोड़ी दूर जाने के बाद पंचर हो जाए, ख़राब हो जाए, तो उसका वैल्यू होता है नहीं होता है ना। तो मतलब सब किसी भी चीज़ का टायर अच्छा ही होना चाहिए, किसी भी चीज़ का टायर। तो पता है टायर आज तक हम ज़्यादातर टायर ना हम इंपोर्ट करते हैं, बाहर के देशों से हम खुद लाते हैं। देख लीजिए यहाँ पर कितना टायर इंपोर्ट किया जाता है, बताइए, चाइना से। क्या ज़रूरत है भाई, कार हम बनाते हैं, हम चलाते हैं, तो टायर भी हम ही बनाना चाहिए, ज़्यादा अच्छा होगा। होगा कि नहीं होगा? आपको ईयर वाइज भी बताया जा रहा, देख लीजिए ईयर वाइज भी आपको बताया जा रहा। तो ये बहुत, अभी और नीचे जाके डेटा देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको पता चलेगा टायर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता। देख लीजिए यहाँ पर चाइना ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। देख लो यहाँ पर चाइना ना हो, यहाँ पर हो ही नहीं सकता। तो इससे अच्छा है कि इंडिया के अंदर अब ज़्यादा से ज़्यादा टायर खुद ही बनाना स्टार्ट कर दे, तो इंडिया के लिए बहुत अच्छी खबर हो जाएगी, बहुत क्या बहुत ही ज़्यादा अच्छी खबर हो जाएगी। तो हो सकता है कि बजट में कुछ खुशखबरी आ जाए, और अगर हम एक्सपोर्ट को, इंपोर्ट को रोक देते हैं, टायर इंपोर्ट को रोक देते हैं, तो इंडिया में जितने भी कंपनी रहेंगे उनका वैल्यूएशन बढ़ेगा, है कि नहीं। अभी सपोज़ मान लेते हैं कि हम चाइना से टायर नहीं लेते हैं, तो जब चाइना से टायर नहीं लेंगे तो भाई इंडिया में कहीं से तो आएगा, तो इंडिया में ही मैन्युफैक्चर ज़्यादा ज़्यादा करेंगे। अभी कंपनी मान लेते हैं इंडिया ने सौ करोड़ का ऑर्डर दिया, सौ करोड़ टायर चाहिए। अब सौ करोड़ में से मान लेते हैं कि इंडिया में से इसको टायर, इसको चाइना को ऑर्डर दे दिया गया है सेवेंटी करोड़ का, तो फोर्टी करोड़ ही बचा ना भाई इंडिया के लिए। अब मान लेते हैं कि सरकार ने बोला नहीं आप इंपोर्ट नहीं कर सकते टायर, तो सर लोग क्या करेंगे, सारा हंड्रेड का हंड्रेड करोड़ जो है इंडिया वाले को ही ऑर्डर देंगे। अब इंडिया में इतना बड़ा ऑर्डर मिलेगा तो भाई वहाँ ही बनाया जाएगा टायर्स, वहाँ के लोगों को रोज़गार मिलेगा, वहाँ के लोगों को बेनिफिट होगा, और मतलब वहाँ के लोगों को ही टायर दिया जाएगा, लोकल मैन्युफैक्चरिंग, सबको फ़ायदा हो गया, तो दूसरे देश को फ़ायदा नहीं होगा। तो अब इसके ऊपर भी ध्यान दिया जा रहा है, इसके ऊपर भी ध्यान दिया जा रहा है। टायर भी एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है। अगर आपके पास फोर व्हीलर है तो फाइव टायर्स होंगे उसमें, है कि नहीं। तो मतलब टायर समझो कि 24 घंटे जो इंसान चलता है ना, वो टायर पे ही चलता है। भले ही आपके पास एक करोड़ की कार है, दो करोड़ की है, पचास लाख का है, लेकिन भाई उसमें भी टायर लगा हुआ होता है। वो ऐसा नहीं कि उसमें लोहा लगा हुआ होता है या सोना लगा हुआ होता है। तो ये एक बेसिक चीज़ होती है। तो मेरा कहने का मतलब है कि आजकल के डेट में ये सारी खबर ज़्यादा आ रही है Market में। अभी मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, देखो आईटी इंडेक्स अगर देखोगे तो गिरा हुआ, सारे आईटी स्टॉक्स गिरे हुए हैं, चाहे स्मॉल कैप हो, लार्ज कैप हो, मिड कैप हो, सभी गिरा हुआ। केमिकल सेक्टर भी गिरा हुआ है, बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर स्टॉक भी गिरा हुआ। टायर के बारे में क्या देखते हैं, देखते हैं पिछले एक सालों में क्या हुआ है टायर वाले सेक्टर में, कि क्या पॉजिटिवनेस चल रहा है या क्या नेगेटिवनेस चल रहा है यहाँ पर। तो ये एक साल का डेटा आपको बताया जा रहा है, एक महीने का है, और ये वन वीक का आपको बताया जा रहा है डेटा। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो बालाकृष्णा इंडस्ट्री ने पाँच से छः परसेंट तक का लॉस दिया पिछले एक साल में। बाकी सभी ने प्रॉफिट ही दिया, एटी परसेंट हो जाए, फिफ्टीन परसेंट हो जाए, forty two percent, forty, fifty percent, लेकिन प्रॉफिट ही दिया है। पिछले एक महीने में इसने सात परसेंट, दस परसेंट तक का लॉस दिया, तो इतना एक्सेप्टेबल है भाई, एक चलेगा। देखो स्टॉक मार्केट में इतना, ये तो बहुत छोटी चीज़ है, ये तो एक दिन में भी गिरावट हो जाता। इससे क्या पता चलता है कि भाई टायर इंडस्ट्री और टायर सेक्टर जो है काफ़ी अच्छा चल रहा है, टायर वाले सारे स्टॉक्स जो है पॉजिटिव मूड में चल रहे हैं। किसी एक को हम टारगेट नहीं करेंगे, प्लीज़ पूछिए क्यों किसी एक को टारगेट नहीं करेंगे, क्योंकि ये जो खबर आ रही है ना पूरे मतलब टायर बनाने वाले सभी कंपनियों के लिए है। हम जरूरी नहीं कि बोलेंगे कि भाई केवल MRF के लिए है, बालाकृष्ण के लिए, अपोलो के लिए है, सी के लिए, जेके के लिए, ऐसा नहीं बोल सकते, सभी के लिए होगा। अब जो ज़्यादा प्रोडक्शन करेगी, ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का टायर बनाएगी, जिसको जैसा नीड है वैसा वो बना कर देगी, तो भाई हाँ उस कंपनी को ज़्यादा बेनिफिट होगा। लोगों को लगता है कि MRF बहुत बड़ा है, नहीं, MRF बहुत छोटा है, बड़ा नहीं है, क्योंकि इसने बोनस और स्टॉक स्प्लिट नहीं दिया, इस वजह से इसका शेयर का प्राइस बहुत मोटा हो चुका है। लेकिन ये एक्चुअल में ये कंपनी, आप ये नहीं बोल सकते बहुत बड़ा है, ये कंपनी ने कुछ बहुत बड़ा रिटर्न निकाल के दिया, ऐसा कुछ भी नहीं है। छोटे छोटे कंपनी ने जिसका शेयर का प्राइस अगर पचास रुपये है ना, उस कंपनी ने भी MRF से बड़ा रिटर्न निकाल के दिया। याद रखिएगा कि कंपनी शेयर के प्राइस से जज नहीं किया जाता। जैसे यहाँ देखेंगे, ये है MRF। MRF अगर देखते हैं तो लंबे समय में इसने केवल चार से पाँच हज़ार परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया। क्या दिया? चिल्लर रिटर्न है, इतना तो कोई भी दे देता है भाई। बड़ी कंपनी अगर आप देखो तो कोई भी बड़ी कंपनी इतना दे देती है। मेरा कहने का मतलब है लोगों की सोच बहुत बड़ी जा रही है कि सर ये नाइन्टी थाउजेंड, एक लाख रुपए का एक शेयर है तो बहुत महंगा है। तो मैं बताना चाहता हूँ ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, लेकिन कंपनी अच्छा है तो अच्छा बोलना पड़ेगा, ख़राब नहीं है भाई, प्रॉफिट में है तो अच्छी कंपनी। उसके साथ टी वी एस मोटर, एक मिनट एक मिनट, ये नहीं, जेके टायर, जेके टायर अगर आप देखोगे यहाँ पर, अपोलो टायर देखोगे तो ये सारे टायर वाले स्टॉक ऑल टाइम हाई ही लगा रहे हैं आजकल के डेट में, सब ऑल टाइम हाई लगा रहे हैं आजकल के डेट में। और ये लोग आपको डिविडेंड भी देते हैं और कंपनी का पी भी ट्वेंटी फाइव है, फेवर में है, और कंपनी ज़्यादा महंगा भी नहीं है, देख लीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारे गुडईयर भी आपको देखने को मिलेगा, ये भी अच्छा है। लंबे समय में अगर आप देखोगे तो सभी ने अच्छा रिटर्न दे रखा है। ये यहाँ का नहीं है, ये बाहर का है। तो और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में।